अलीगढ़ में महावीरगंज क्षेत्र में अंग्रेजी शासन का प्राचीन सिद्धपीठ हनुमान जी का मंदिर है। यहाँ पर हनुमान जी की प्रतिमा पर मूछ है। ब्रिटिश काल में अलीगढ़ के पुराने शहर में डेढ़ सौ वर्ष पूर्व महावीरगंज में टीला था। इस टीले से हनुमान जी की मूर्ति निकली। इसकी पूजा करने के लिए अंग्रेजी सेना का एक भारतीय सिपाही रोजाना आता था। महंत अजय शुक्ला बताते हैं कि एक अंग्रेजी अफसर को यह बुरा लगता था। मूर्ति को अपमानित कर कहता था कि क्या बंदर की रोज पूजा करने जाते हो। कुछ दिनों बाद वही अंग्रेजी अफसर जब सुबह सोकर उठा तो उसके शरीर पर कई निशान थे और खून बह रहा था। उसे हनुमान जी की प्रतिमा अपमानित करने का एहसास हुआ और माफी मांगने टीले पर पहुंचा। इसके बाद उसे शक्ति का एहसास हुआ। उसने ही मूर्ति के आसपास सुंदरीकरण कराया। धीरे धीरे मंदिर की प्रसिद्धि बढ़ती गई। महावीर हनुमान जी मंदिर के नाम से ही बाजार का नाम महावीरगंज हो गया। मंदिर में पहले हनुमान जी की साधारण मूर्ति थी, उसके बाद उनका श्रृंगार मूंछों के साथ किया गया। तभी से इस मंदिर को मूंछों वाले हनुमान जी का मंदिर के नाम से जाना जाता है।
पुराना इतिहास कम से कम 200 वर्ष पुराना ये है मंदिर। स्वयं स्वयं निकली हुई मूर्ति है बाबा की, स्वयं समूह है। और यहाँ पर जो भक्त आता है अपनी मनोकामना लेके पूर्ण होती है।
Mahaveer Ganj की महिमा इस मंदिर की ये इस, इस क्षेत्र को कोई भी दंगाई छू नहीं पाया था, ये बुजुर्ग लोग बताती हैं। और इस मंदिर पर जो भी आया है और जो भी जनप्रतिनिधि यहाँ का आशीर्वाद लेके गया है, चाहे संसद हो चाहे विधानसभा में, उसमें चुन के अवश्य गया है। इस मंदिर की ये महत्ता है।